बच्चों आपने मैसूस किया होगा कि मौसम के अनुसार हमारी वेश भूशा और खान पान में परिवर्तन होता है जैसे ठंडी के मौसम में हम उनी कपड़े और गहरे रंग के कपड़े पहनना पसंद करते हैं जबकि गर्मियों में हम हलके रंग के कपड़े और सूती कपड इस ही बात को समझने के लिए हमें क्रिया कलाब करते हैं कि इस क्रिया कलाब के लिए हमें जिन सामगरी के आवशकता होगी वह है पानी थर्मामीटर यह बीकर जिसे हमने पानी की मात्रा को मापने के लिए रखा हुआ है और तीन बरतन यहां मेरे पास है इसमें से एक बरतन को हमने काले रंग से रंगा हुआ है यह स्टील का बरतन और यह मिट्टी का बरतन हम करेंगे क्या हम सबसे पहले इस पानी की समान मात्रा को इन बर्तनों में भर लेते हैं ठीक है चलिए 50 ml पानी ले लेते हैं यह देखिए यह 50 ml वाटर यह मैं पहले इस काले रंग से रंगे हुए बर्तन में डाल रही हूं इसके बाद इतना ही यह देखिए यह 50 ml वाटर हम दुबारा इस बर्तन में डाल रहे हैं और लास्ट में थोड़ा सौर लगेगा हमें पानी यह देखिए यह फिर से 50 ml हम इस मिट्टी के बर्तन में डाल देते हैं ठीके अब हमें क्या करना है हम इन सभी बर्तनों में भरे हुए पानी का तापमान नोट कर लेते हैं यह देखिए से पानी का तापमान आ रहा है 28 डिग्री सेंटिग्रेट यह 28 डिग्री सेंटिग्रेट पानी का तापमान हमको मिल गया है ठीके तो चलिए अब हम इन तीनों बर्तनों में जो पानी रखा हुआ है इसे थोड़ी देर के लिए धूप में रख देते हैं तो देखे बच्चों हमने बर्तनों में जो समान मात्रा में पानी लिया था उसे हमने धूप में रख दिया है और अब थोड़ी देर बाद आकर हम देखेंगे कि इन तीनों बरतनों में से किस बरतन के पानी का तापमान सबसे अधिक आएगा चलिए बच्चों अब थोड़ी देर धूप में रखने के बाद इन बरतनों में रखे पानी का तापमान नोट कर लेते हैं इसके लिए थर्मा मीटर को बीकर में रखे सामाने ताप वाले पानी में डाल देते हैं और इस प्रकार हम थर्मा मीटर को नॉर्मल टेंपरेचर में ले आते हैं ये हो गया 28 degree centigrade चलिए अब हम काले रंग से रंगे हुए इस बर्तन के पानी में तापमान को नोट कर ले यह देखिए पारा उपर चड़ रहा है और इसका तापमान आ रहा है 38 डिग्री सेंटिक्रेट चलिए फिर थर्मामीटर के तापमान को सामाने करने के लिए बीकर में रखे सामाने तापवाले पानी में डालते हैं देखिए यह पारा नीचे आ रहा है और अब हो गया यह वापस 28 डिग्री सेंटिक्रेट अब हम नोट करेंगे इस्टील के इस बरतन में रखे पानी का तापमान देखिए पारा वापस उपर चड़ रहा है और अब हमें इसका तापमान मिल रहा है 32 डिग्री सेंटिक्रेट पुना वही प्रक्रिया थर्मामीटर के तापमान को सामाने करने के लिए यह देखिए यह वापस हो रहा है 28 डिग्री सेंटिक्रेट फिर से सामाने ताप में आ गया और अब मिट्टी के बरतन की बारी है इसमें रखे पानी का तापमान चेक कर ले यह मिल रहा है हमें 26 डिग्री सेंटिक्रेट तो बच्चों हमने देखा कि इन तीनों बरतनों में जो बरतन काले रंग से रंगा हुआ है उसके अंदर रखे पानी का तापमान सबसे अधिक मिला अब बात करते हैं इस्टील के बरतन की जो सत्व होती है वो चमकदार होती है इसलिए उसमें उश्मा का जो अफशोशन हुआ वो काले रंग के बरतन से कम हुआ और इसलिए उसमें पानी का तापमान भी उसकी अपेक्षा कम मिला चलिए बात करते हैं मिट्टी के बरतन की मिट्टी के बरतन में बहुत ही सूक्ष्म असंख्य छिद्र होते हैं जिसमें पानी आ जाता है जिसके कारण जो उश्मा है वो इसमें अवशोशित होती है और वह पानी जो है वो वाश्पित होता है उससे इसके अंदर रखे पानी का तापमान कम हो जाता है याने कि वो ठंडा हो जाता है अपने देखा होगा गर्मियों में हमारे घरों में मिट टाफमान शवा से हमने क्या इन तीनों बरतनों में समान मात्रा में लेकर धूप में रखा था और यह कि इस बरतन के पानी का तापमान सबसे डीक हुआ करते हैं जब सानके कम्रे Oke इस पर बच्छों क्या इसमान मात्रा में हो चुका है जब हमने इन बरतनों में रखे पानी को कमरे के सामाने तापमान में रखा था चलिए अब प्रत्य बरतन के पानी का तापमान नोट कर लेते हैं थर्बामीटर के सायता से हम ये करेंगे तो सबसे पहले इस काले रग के बरतन में जो पानी है उसका तापमान नोट करते हैं अभी देख लें से कीकितना आ रहा है देखेए यह आ रहा है 28 डिगरी सेंटी ग्रेड यहाने यहां कमरे के तापमान पर आ चुका है चलिए अब इस टील के बरतन में जो पानी है उसका तापमान नोट कर लें यह देखिए यह आ रहा है उन्तीस डिग्री सेंटिग्रेट इसका तापमान धूप में रखने पर कितना मिला था? इसे थोड़ा सामानय ताप में आने देते हैं फिर हम मिट्टी के बरतन के पानी का तापमान देख लेंगे चलिए ठीक है तो अब हम इसका तापमान नोट कर लेते हैं यह हमारे पास पूर्व की तरह आया spaces 26 degree centigrade इसका तापमान धूप में रखने पर के बाद भी हमें किता मिला था? और पानी से funzion कि तो देन के hainandising फैसके अहते हैं उनुके हम चाहते वलाधिक जो टापमान सबसे आदिक होता तो जब ऐसे भी कछाल्तियी चाहते हैizing ढ़ी खेशाए काले एक पानी लि伏 करए जो पाक सबसे लिए और अगर हम बात करें इस्टील के बरतन में रखे ग्लास में पानी की तो क्योंकि उसका जो तापमान आया था वो काले रंग के बरतन से कम आया था वो कितना था 32 सेंटिग्रेट और इसलिए उसे ठंडा होने में या उसमें जो उश्मा का उच सर्जन हुआ उसको सामाने